हालो फ्रेंट्स नवराति चल रहे हैं तो घर पर सावक औरालू जरूर होते तो आज मैं सिर्फ इन दो चीजों को मिला के जो है आपको टिक़ी बनाना बताूंगी यह सावक के चावल है मैंने यह यह हाफ कप लिया था जिसको मैंने जो है उसको अच्छा से सावक के चावल मेंने की Vault कऱा था और उमको मैंने घोल कर लिया था मैंने इसहाफ यह हाफ कप है तो मैंने सवा कप पानी ह्य लिया था और इसको ऐधा आकूfik सुझें अर्ण मेनने अलूली है मिडियूम साइने sugar और यह ऱ्य क्लय जिनको मैंने बारीक चॉब कर लिये यह मेरा सेंधा नमक है यह कुटई काली मिर्च है और यह भुनवा जीरे का पाउडर है और यह हींग है तो मैं बनाना स्टार्ट करती हूँ आप चाहें तो आलू को हाथ से मैश कर लें मैशर से मैश कर लें या फिर आपको इसे आप इसक ग्रेट कर लूँगी आप चाहें तो आलू कम ज्यादा भी कर सकते हैं आलू सेर्फिस को बाइंड करने के लिए होता है कि जब हम इसको बनाए फ्राइ करें तो हमारी जो टिक्किया वो खुले नहीं अब मैं इसको पहले इसमी थोड़ा सा मैश कर लूँगी जब यह ठंडा हो जाए तभी इसको बनाए नहीं तो गरम-गरम से हाथ चल सकता है अब मैं इसको इसमें ट्रांसफर कर दूँगी अब हम इने अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसके अंदर जो है यह हरी मिर्च डाल देंगे इसके अंदर मैं नमग डालंगी भण टीस्पून 1-4 इसपून जो है मैं इसके अंदर कुटी काली मिर्च डाल दूँगी और 1-4 इसपून न जीरा पाओडर डाल दूँगे और लगभर 2-पिंच के कर लिए हम डाल दूँगी सब सब अब मैं इसकी टिक की बनाएंगे आपि या चाहें तो बड़ी घिक के बना सकते हैं जैसे आपको अच्छा लगे अगर आपको लगते हैं यह थोड़ा स्टिक्की है तो आप हाथों को थोड़ा लगा लें मैंने लगाया इस तरह से मैं सारे डोर की जो है टिक्की बना लूगी अभी भी मेरा बैटर बचा है मुझे अभी पूरा नहीं चाहिए तो मैंने कुछ बैटर बचा दिया यह मैंने आठ टिक्की बनाई है इसमें 5-6 टिक्की आप अराम से और बना सकते हैं मिंस आधा कप आप सामक लेते हैं और चार आलू तो आपको लगभग 14-15 टिक्की आपक मुझे इसâte है इसमेरी आपको है यह मुझे काudगी reduced the आपने बाटी बच्ची को दापने लिए फ्लेम को हम एक बार चे खाल पर सर देंगे अभी प्राई नहीं हुए अभी प्राई नहीं हुए प्खोंचे करें ही कर फ़सर इप किघ Jumरी एक के समाः अ चेजरो के मैं अभी को अभी व्लेत की को बार चे झीठा टिक की हमारी फ्रैय होगी ही तो हम निकाल वेंगे अभी इंखो अब मैं गैस को आफ करतूंगी अब हम इन टिक्क्यों को सर्व करेंगे टिक्की हमारी सर्व करने के लिए रेडी है मैंने ये इमली की खटी मिठी चटनी लिये आप चाहें तो इसको जैसे हम आम टिक्की खाते हैं उस पर चटनी डालिये और फिर दही भी डालिये उस तरह से भी खा सकते हैं या आप इसको चाय के साथ snacks की तरह भी खा सकते हैं, मैं आपको दिखाते हूँ मेरी टिककी कितनी क्रिस्पी बनी है, आप इसकी आवाज सुन सकते हैं, और मैं दिखाते हूँ यह कैसे बनी है, फलफी और कितनी सॉफ्ट है, देखे आप, यह देखे, मैं उमीद करते हूँ, आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगी होगी, अगर आपको यह मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब पी करें, थैंक यू